तो अब जो यह वीडियो मैंने बनाई है इसके लिए जो डेटा मैंने कलेट कर रहा वह डेटा मैंने यूज कर रहा है यूट्यूब सीट्यूब çıkar यूट्यूब कर रहा है यूट्यूब यूट्यूब यूज करी यूट्यूब यूज्टी दूसले इसके बसím परनी है इसके बढ़ता प्रृशिंट कर लेंगैं बट कर ले.'' एक मेरी csv फाइल पर यह पारमेटर्स हैं जो जो डिटेल में को चाहिए एक्सपोर्ट कर लेता हूं suppose you can see code is running now और यह जो जितनी भी details हैं जो भी इस date का जिस date पे मैंने code run करा है जो भी trending video होगी उस country की उसकी details मिरे को दे देगा suppose इसमें मैंने 7-8 countries ली थी like Brazil, Germany, UK, US, India तो 7-8 countries की details मिरे को एक CSV file में extract करके दे देगा तो इसको होने जाते हैं थोड़ा जैसे आप देख सकते हैं code complete हो चुका है मेरा जितनी भी details थी वो मेरी CSV file में जो मैंने पात दिया था अब वहाँ पे जाके यह मेरा यहाँ पे save होगी है days was file you can see कि मैंने days की भी कैसे file save करी हुई है तो यहाँ पे यह देखिए अभी notepad पे खोलके मैंने जैसे file दिखाई है सारी details यहाँ पे अभी level है मेरी और अगर मैं इसी को excel में खोलके आपको दिखाऊँ तो आपको structured way में असे आपको data मिल जाएगा यूटूब से track to YouTube का तो इसमें आप काफी सहरी सीचे लगा सकते हैं machine learning algorithm लगा सकते हैं आप इसमें views का comments का likes का क्या trending हो सकता है अगे अले future में तो these kind of thing you can do with that तो यह मेरी थी इसकी वीडियो तो अब मैं इसकी आगे आपको training दिखाता हूँ में इसकी visualization में कि कैसे ही एक timeline में दिखता है तो let's get started heart on fire set my heart on fire yeah गपको अब जख दिखते हैं अब में तो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो कर दो आफ दोड़ाइब लिए और रिए येप इस बित इस बिएए इस बित इस बित इचिति इस बिएएग इस बिएद आफ जचाइएग ए दूचेटिंग आफ स decrease एर फ़ाड़ जय को हाड़ ए्याव सब्दोंग हर वाड़ ए्याव चाड़ ए्याव झाल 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 झाल